नमस्कार दोस्तों, कैसे हो आप सब। मेरी पुरानी वीडियोस पर जो भी कमेंट्स आते हैं मैं उनको पढ़ता रहता हूं और कोशिश करता हूं कि उनका टाइम पे रिप्लाई दूं। नेक्स्ट डिमांडिंग टॉपिक, मैक्सिमम लोग जो क्वेश्चन पूछ रहे हैं कि Airman को खाने में क्या मिलता है, तो आज मैं एक नई वीडियो लेकर आया हूं Airman के खाने के ऊपर। तो चलिए स्टार्ट करते हैं।
Army, नेवी और Airforce के जवानों के राशन का स्केल मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस डिसाइड करती है। जैसा कि आप इस फोटो में देख पा रहे हैं कि एक Airman का एक दिन का राशन फिक्स्ड होता है। इसी राशन से उसका ब्रेकफास्ट, लंच, डिनर और उसकी चाय बनती है। Airman को उनका खाना Airman mess के डाइनिंग हॉल में परोसा जाता है। Airman mess का इंचार्ज एक एडमिनिस्ट्रेटिव असिस्टेंट ट्रेड का Airman ही होता है। वह Airman की स्ट्रेंथ और राशन की उपलब्धता के अनुसार पूरे हफ्ते का Menu तैयार करता है। भारतीय वायुसेना में भारत के अलग अलग हिस्सों से Airman भर्ती होते हैं। Mess के Menu को इस प्रकार से तैयार किया जाता है ताकि भारत के सभी हिस्सों की डिशेज़ कवर हों। तो चलिए सबसे पहले हम ब्रेकफास्ट की बात करते हैं। ब्रेकफास्ट में हफ्ते के सातों दिन अलग अलग डिशेज़ बनती है। नॉर्थ इंडिया के लिए पराठे, सेंट्रल इंडिया के लिए पोहा, साउथ इंडिया के अलग अलग स्टेट्स के लिए उत्तपम, उपमा और इडली इत्यादि बनते हैं। इनमें से डिश कोई भी हो, इसके साथ Airman को ब्रेकफास्ट में अंडे और चाय या कॉफ़ी में से कोई एक चीज़ मिलती है। आइए अब बात करते हैं लंच की। लंच के Menu में दाल, रोटी और चावल हफ्ते के सातों दिन फिक्स्ड रहते हैं। हफ्ते में किसी भी दो दिन रोटी की जगह पूरी या भटूरे ले लेते हैं और चावल की जगह बिरयानी परोसी जाती है। लंच में दाल, रोटी और चावल के साथ एक तरी वाली सब्जी, एक सूखी सब्जी, दही या कढ़ी में से कोई एक चीज़, सलाद या स्प्राउट्स परोसे जाते हैं। इसके साथ लंच के साथ हफ्ते में कभी-कभी सीजनल फ्रूट्स भी मिलते हैं। शाम के चार बजे Airman के लिए चाय बनाई जाती है। अब बारी आती है डिनर की। लंच की तरह ही डिनर के Menu में भी दाल, रोटी और चावल हफ्ते के सातों दिन फिक्स्ड रहते हैं। इनके साथ डिनर में एक सूखी सब्जी और एक तरी वाली सब्जी दी जाती है। लंच के Menu से उलट शाम को दही की जगह दूध दिया जाता है। इसके साथ ही Airman mess में हफ्ते में तीन से चार बार हलवा, खीर इत्यादि कुछ न कुछ मीठी चीज़ बनती है।
लंच और डिनर को मिलाकर एक हफ्ते में चार से पाँच बार एक नॉनवेज डिश बनती है। वहीं वेजिटेरियन Airman के लिए नॉनवेज की जगह पनीर ले लेता है। अगला क्वेश्चन जो बहुत से लोग पूछते हैं कि Airman Mess के खाने की quality कैसे होती है, तो उनको मैं बता दूं कि इंडियन Airforce की मैक्सिमम Airmen मैसेज में खाना काफ़ी अच्छा है। फिर भी खाने की quality खाना बनाने वाले कुक और Airman Mess के इंचार्ज पर बहुत ज़्यादा डिपेंड करती है।
आशा करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपके मन में कोई डाउट है तो आप उसे मुझसे कमेंट करके पूछ सकते हैं। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।